स्वागत करता हूं सभी साथियों का एक बार पुनः Bharti Vision Classes पर। आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक ज्ञानपीठ पुरस्कार को लेकर आए हैं। आज हम इसका निचोड़ MCQ सीरीज देखेंगे। परीक्षा में हर बार जो प्रश्न आते हैं यहीं से पूछते हैं, तो उन सभी प्रश्नों को देखेंगे जो परीक्षा में बार बार पूछते हैं और उन सभी प्रश्नों को भी निचोड़ तरीके से देखेंगे जो पूछने भी वाले हैं। तो चलिए सभी साथी इस क्लास से जुड़ जाएंगे। तो पहला प्रश्न है ज्ञानपीठ पुरस्कार से, ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना कब हुई? ऑप्शन नंबर ए है उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी, बी है उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी, सी है उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी या डी है उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? हमें लगता है कि बहुत सारे विद्यार्थी जान गए होंगे। तो बिल्कुल आपका सही आंसर है उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी, यानी ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में हुई। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर दूसरा, प्रश्न नंबर दूसरा है, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार का श्री गणेश किसके द्वारा किया गया? भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार का श्री गणेश किसके द्वारा किया गया? ऑप्शन नंबर ए है महावीर प्रसाद जैन और Rama Jain, option number B है शांति प्रसाद जैन और Rama Jain, option number C है जी शंकर कुरूप और ऑप्शन नंबर डी है शंख घोष। तो इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर जी शांति प्रसाद जैन और रमा जैन ने ज्ञानपीठ पुरस्कार का श्री गणेश किए थे। प्रश्न नंबर तीसरा है, ज्ञानपीठ पुरस्कार भारत की कितनी भाषाओं में रचना करने वाले रचनाकारों को दिया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है बाईस भाषाएं, ऑप्शन नंबर बी है चौबीस, ऑप्शन नंबर सी है इक्कीस या ऑप्शन नंबर डी है अट्ठारह। तो इसका सही जवाब क्या होगा? तो हम आपको बता दें कि भारत की राजभाषाओं की संख्या कितनी है? बाईस। तो यानी बाईस राजभाषाओं में किसी भी भाषा में रचना करने, रचना करने वाले जो रचनाकार होते हैं उनको यह पुरस्कार दिया जाता है। तो किसी भी बाईस, भारत की बाईस राजभाषाओं में से किसी भी भाषा में उत्कृष्ट रचना करने वाले जो रचनाकार होते हैं उनको यह पुरस्कार दिया जाता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। प्रश्न नंबर चार है, प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता कौन है? प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता कौन है? तो ऑप्शन नंबर ये है सुमित्रा नंदन पंत, बी है जी शंकर कुरूप, सी है महादेवी वर्मा, डी है रामधारी सिंह दिनकर। अब यहाँ कंफ्यूजन नहीं होना है। यहाँ प्रश्न है प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता। यहाँ यह नहीं पूछा है कि हिंदी के प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता कौन है, यहाँ पूछा है प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता। तो इस प्रकार क्या होता है, विद्यार्थी कंफ्यूजन में हो जाते हैं। तो प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता कौन है? तो सही आंसर है जी शंकर कुरूप। क्या इसका सही जवाब होगा? जी शंकर कुरूप।
प्रश्न नंबर पाँच है, ज्ञानपीठ पुरस्कार के रूप में दिया जाता है, अर्थात ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है उस ज्ञानपीठ पुरस्कार के रूप में दिया जाता है। तो क्या दिया जाता है? ग्यारह लाख रुपये, प्रशस्ति पत्र और वाग्देवी की कांस्य प्रतिमा, ऑप्शन ए में है। बी में है ग्यारह लाख रुपये, प्रशस्ति पत्र, वाग्देवी की स्वर्ण प्रतिमा। ऑप्शन नंबर सी है नौ लाख, प्रशस्ति पत्र और वाग्देवी की बड़ी प्रतिमा। ऑप्शन नंबर डी है सात लाख, प्रशस्ति पत्र और वाग्देवी की पीतल की प्रतिमा। तो इसका सही जवाब क्या होगा? तो इस तरह के प्रश्न में आप कंफ्यूजन में हो सकते हैं। तो याद रखिएगा ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है उसमें ग्यारह लाख रुपये, प्रशस्ति पत्र और वाग्देवी की कांस्य प्रतिमा दी जाती है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छह। छह प्रश्न में है, हिंदी भाषा में प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता कौन है? हिंदी भाषा का पूछ दिया तो हिंदी भाषा में प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता कौन है? ऑप्शन नंबर ये है रामधारी सिंह दिनकर, बी है सुमित्रा नंदन पंत, सी है महादेव वर्मा और डी है निर्मल वर्मा। तो सही जवाब क्या होगा? ये तो आप जान ही रहे हैं, सुमित्रा नंदन पंत क्या है तो हिंदी के, हिंदी भाषा के प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात। सभी प्रश्न एक से बढ़कर एक है और निश्चित है यहीं से प्रतियोगी परीक्षा में ज्ञानपीठ पुरस्कार से प्रश्न आते हैं। तो प्रश्न नंबर सात है, सुमित्रा नंदन पंत को किस काव्य संग्रह पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? सुमित्रा नंदन पंत जो हिंदी के प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता हैं, इनको किस काव्य संग्रह पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? कला और बूढ़ा चांद, पल्लव, युगांत या चिदम्बरा? तो किस काव्य संग्रह पर इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी चिदम्बरा पर इनको क्या मिला था? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। तो सातवां का सही जवाब क्या होगा? Option number D. अगला प्रश्न है, सुमित्रा नंदन पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब दिया गया? सुमित्रा नंदन पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब दिया गया? ऑप्शन नंबर ये है उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी, बी है उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी, सी है उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी और डी है उन्नीस सौ बयासी ईस्वी। तो सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब है उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी, यानी सुमित्रा नंदन पंत को उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, अभी तक कितने हिंदी साहित्यकारों को ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हो चुका है? यहाँ पर कितने हिंदी साहित्यकारों की बात हुई है? तो ऑप्शन नंबर ए है दस साहित्यकारों को, ऑप्शन नंबर बी है ग्यारह साहित्यकारों को, ऑप्शन नंबर सी है नौ साहित्यकारों को या ऑप्शन नंबर डी है बारह साहित्यकारों को। तो अभी तक हिंदी के कितने साहित्यकारों को ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हो चुका है? तो याद रखिएगा ग्यारह। कितना? तो ग्यारह साहित्यकारों को ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हो चुका है। अगला प्रश्न है, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम हिंदी महिला रचनाकार कौन है? ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम हिंदी महिला रचनाकार की बात हुई है तो ऑप्शन नंबर यहाँ दिया हुआ ए में Mahadevi Verma, B Nirmal Verma, C Krishna Sobti, D Mirabai. तो सही जवाब होगा हिंदी भाषा में प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता महिला जो है वो कौन है? तो महादेवी वर्मा जी हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला प्रश्न है, महादेवी वर्मा को किस काव्य संग्रह के लिए उन्नीस सौ बेरासी ईस्वी में ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ? पूरा निचोड़ MCQ सीरीज है ज्ञानपीठ पुरस्कार से। तो यहाँ ऑप्शन नंबर ये है, नीरजा के लिए मिला, यामा काव्य संग्रह के लिए मिला, दीप शिखा काव्य संग्रह के लिए मिला या सांध्य गीत काव्य संग्रह के लिए मिला। तो सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है यामा काव्य संग्रह पर महादेवी वर्मा को उन्नीस सौ बेरासी ईस्वी में क्या मिला था? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। अगला प्रश्न है, इनमें से किस रचनाकार को ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ है? अब यहाँ ऑप्शन चार है, जिसमें से एक रचनाकार ऐसे हैं जिनको ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ है, बाकी को नहीं हुआ है। चलिए ऑप्शन में ढूंढते हैं किनको प्राप्त हुआ है। मैथिली शरण गुप्त जी को नहीं मिला है, प्रेमघन जी को नहीं मिला है, जयशंकर प्रसाद जी को भी नहीं मिला है, नरेश मेहता जी को मिला है। तो सही जवाब क्या होगा? नरेश मेहता। तो याद रखिएगा, बड़े बड़े साहित्यकार के रूप में सोचकर जवाब गलती ना करना। मैथिली शरण गुप्त, प्रेमघन, जयशंकर प्रसाद जैसे बड़े बड़े साहित्यकार को ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त नहीं हुआ है। यहाँ पर नरेश मेहता को ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ है। अगला प्रश्न है, इनमें से किस रचनाकार को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है? अब यहाँ चार ऑप्शन में तीन ऐसे हैं जिनको मिला है और एक को नहीं मिला है। ऑप्शन नंबर ये है Naresh Mehta, option number B है अमरकांत, सी है केदारनाथ सिंह और डी है कमलेश्वर। तो यहाँ देखिए नरेश मेहता को भी मिला है, अमरकांत जी को भी मिला है, केदारनाथ सिंह को भी मिला है, कमलेश्वर को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या होगा? इसका सही जवाब होगा। प्रश्न नंबर चौदह है, ज्ञानपीठ पुरस्कार कब से संपूर्ण साहित्य में योगदान देने के लिए दिया जाने लगा? याद रखिएगा, ज्ञानपीठ पुरस्कार पर प्रारंभ में था, किसी एकल रचना के लिए दिया जाता था, परंतु आगे चलकर इसे संपूर्ण साहित्य में बेहतरीन योगदान देने के लिए दिया जाने लगा। तो यह ज्ञानपीठ पुरस्कार कब से संपूर्ण साहित्य में योगदान देने के लिए दिया जाने लगा? तो उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी से, उन्नीस सौ बेरासी ईस्वी से, उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी से या 1880 ईस्वी से? तो 1880 तो ऑप्शन में होगा नहीं, तो इसका सही जवाब है उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी से ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है संपूर्ण साहित्य में योगदान देने के लिए दिया जाने लगा। प्रारंभ में एकल कृति के लिए दिया जाता था, इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? ऑप्शन नंबर ये है उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी, बी है उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी, सी है उन्नीस सौ बानवे ईस्वी और डी है उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी। तो मह-, तो रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? तो इसका सही जवाब है उन्नीस सौ, ऑप्शन नंबर ये है उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी। अगला प्रश्न है, नरेश मेहता को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? नरेश मेहता को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ बानवे या उन्नीस सौ निन्यानवे? तो इसका सही जवाब है उन्नीस सौ बानवे को नरेश मेहता को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। अगला प्रश्न है, निर्मल वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? ये सभी जितने हैं हिंदी के साहित्यकार हैं जिनको ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ है। हम आपको बता दें कि ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है वह भारत के संविधान में बाईस भाषाओं में से किसी भी एक भाषा में रचना करने वाले साहित्यकार को मिलता है, यानी बाईस में से किसी से में भी रचना करने वाले। तो निर्मल वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? तो उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी, उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी, उन्नीस सौ बानवे ईस्वी या उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी। तो इसका सही जवाब है उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी। निर्मल से निन्यानवे होता है, नी से निर्मल, नी से निन्यानवे, इसे भी याद रखिएगा। तो निर्मल को निन्यानवे में क्या मिला था? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। अगला प्रश्न है, अज्ञेय को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? यानी अज्ञेय जी इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? ऑप्शन नंबर ए है उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी, बी है उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी, सी है उन्नीस सौ बानवे ईस्वी और डी है उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी। तो अज्ञेय को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? तो उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी, याद रखिएगा उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी। उन्नीस सौ अड़सठ में मिला था सुमित्रा नंदन पंत को, उन्नीस सौ बहत्तर में मिला दिनकर को, उन्नीस सौ अठहत्तर में मिला अज्ञेय को और उन्नीस सौ बेरासी में किसे मिला? तो महादेवी वर्मा को। ये चार साहित्यकार ऐसे थे जिनको एकल रचना के लिए क्या मिला था? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। प्रश्न नंबर उन्नीस है, अज्ञेय को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना पर मिला?
तो अज्ञेय को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना पर मिला? शेखर एक जीवनी, भग्नदूत, कितने नावों में कितनी बार, या हरी घास पर क्षण भर। तो अज्ञेय को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना पर मिला था? तो याद रखिएगा, कितने नावों में कितनी बार। अगला प्रश्न है, कुंवर नारायण को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? कुंवर नारायण को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? ऑप्शन नंबर ए है 2005 को, ऑप्शन नंबर बी है 2009 को, ऑप्शन नंबर सी है 2013 को, या ऑप्शन नंबर डी है 2017 को। तो कुंवर नारायण को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? तो 2005 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, श्रीलाल शुक्ल को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? श्रीलाल शुक्ल को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? 2005 में, 2009 में, 2013 में या 2017 में? तो 2005 में तो नहीं होगा, 2000 क्या होगा इसका सही जवाब? तो 2009 में क्या मिला? तो इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। अगला प्रश्न है, अमरकांत को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? अमरकांत को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? तो अमरकांत को ज्ञानपीठ पुरस्कार, पुरस्कार कब मिला? 2005 में, 2009 में, 2013 में या 2017 में? तो याद रखिएगा इनको भी 2009 में ही क्या मिला था? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। तो अब यहाँ प्रश्न है, अमरकांत और श्रीलाल शुक्ल दोनों को कब मिला है? तो दोनों को मिला है 2009 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर 23, केदारनाथ सिंह को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? 2005 ईस्वी में, 2009 ईस्वी में, 2013 ईस्वी में या 2017 ईस्वी में? तो केदारनाथ सिंह को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? तो केदारनाथ सिंह को 2013 में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। अगला प्रश्न है, कृष्णा सोबती को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला? 2005, 2009, 2013 या 2017? तो आप तो जवाब जान ही गए होंगे क्योंकि 2005, 2009, 2013 को बता चुके किनको किनको मिला। तो इसका सही जवाब है दो हज़ार, 2017। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 25, हिंदी साहित्य में ज्ञानपीठ पुरस्कार अभी तक कितनी बार दी जा चुकी है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। हिंदी साहित्य में ज्ञानपीठ पुरस्कार अभी तक कितनी बार दी जा चुकी है? 10 बार, 11 बार, 9 बार या 12 बार? तो हिंदी साहित्य में ज्ञानपीठ पुरस्कार अभी तक 10 बार दी जा चुकी है। कितनी बार? 10 बार दी जा चुकी है, जबकि हिंदी के 11 साहित्यकारों को मिली है। तो ये जो कंफ्यूजन है इसे भी हम आपको दूर कर देंगे, तो क्योंकि आगे भी इससे जुड़ी हुई प्रश्न है जिसके कारण अभी मैं आपको नहीं बता रहा हूं, आगे मैं इसको क्लियर कर दूंगा या आप खुद जान लीजिएगा। तो 10 बार जरूर हिंदी साहित्य में ज्ञानपीठ पुरस्कार अभी तक दी जा चुकी है, परंतु 11 साहित्यकारों को मिली, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है।
अगला प्रश्न है, किन दो हिंदी साहित्यकारों को संयुक्त रूप से 2009 ईस्वी में ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ? अब 2009 में जो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था वो दो साहित्यकारों को संयुक्त रूप से मिला था। अब यहाँ ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए कमलेश्वर और अमरकांत, ऑप्शन नंबर बी है विनोद शुक्ल और कृष्णा सोबती, ऑप्शन नंबर सी है श्रीलाल शुक्ल और अमरकांत, ऑप्शन नंबर डी है नरेश मेहता या श्रीलाल शुक्ल। तो इसका सही जवाब है श्रीलाल शुक्ल और अमरकांत। हम आपको बताए थे 2009 ईस्वी में श्रीलाल शुक्ल को भी मिला था और 2009 ईस्वी में अमरकांत को मिला था। इसीलिए ये कंफ्यूजन हो रहा था कि अभी तक ज्ञानपीठ पुरस्कार को 10 बार दिया जा चुका है, जिसमें 11 साहित्यकारों को मिला है। अब 11 साहित्यकार होने का कारण है 2009 में हिंदी के दो साहित्यकारों को संयुक्त रूप से मिला, तो दो साहित्यकारों को संयुक्त रूप से मिलने के कारण साहित्यकारों की संख्या 11 हो गई और कितनी बार मिला तो 10 बार मिला। प्रश्न नंबर 27 है, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला कौन थी? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब यहाँ प्रश्न है प्रथम महिला की बात हुई है, यहाँ ये बात नहीं हुई कि प्रथम हिंदी महिला। अगर हिंदी महिला की बात हो, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम हिंदी भाषा की अगर लेखिका की बात हो तो आपका सही आंसर होगा महादेवी वर्मा। लेकिन अगर प्राप्त करने वाली ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला की बात हो तो याद रखिएगा आशापूर्णा देवी को मिली, मिला था। याद रखिएगा ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला कौन थी तो आशापूर्णा देवी। और हिंदी में ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला कौन थी तो महादेवी वर्मा। तो कंफ्यूजन को दूर करना है, कंफ्यूजन नहीं होने देना है। प्रश्न नंबर 28 है, ज्ञानपीठ पुरस्कार के रूप में किस भगवान की प्रतिमा दी जाती है? भगवान शंकर, भगवान शंकर, माता लक्ष्मी, माता सरस्वती या माता दुर्गा। तो सही जवाब क्या होगा? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार के रूप में किस भगवान की प्रतिमा दी जाती है? तो माता सरस्वती की। प्रश्न नंबर 29 है, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्तकर्ता का सही अनुक्रम है। अब प्राप्तकर्ता के आधार पर ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता को देखना है तो सही अनुक्रम को देखना है। तो सबसे पहले देख लेते हैं किनको कब मिला। दिनकर को कब मिला तो 1972, अज्ञेय को 1978, केदारनाथ सिंह को, ए, उसके बाद केदारनाथ सिंह को कब मिला है तो 2013, ए, निर्मल वर्मा को कब मिला था तो 1999 में ना, नी से बताए थे, नी से निर्मल, नी से निन्यानवे होता है।
तो अब यहाँ सही अनुक्रम को देखना है, तो पहले बहत्तर हो जाएगा, बहत्तर के बाद अठहत्तर, अठहत्तर के बाद निन्यानवे, निन्यानवे के बाद दो हज़ार तेरह। तो मेरा ऑप्शन कैसे जाएगा? पहला हो जाएगा दिनकर, दूसरा हो जाएगा अज्ञेय, तीसरा में आपका आ जाएगा निर्मल वर्मा और चौथा में केदारनाथ सिंह। तो इसमें सही अनुक्रम कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर जो बी है आपका सही अनुक्रम है, दिनकर, अज्ञेय, निर्मल वर्मा और केदारनाथ सिंह। तो इसे आप याद कर लीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आपका इस तरह दे दिया सही अनुक्रम को बताने के लिए तो आप कंफ्यूजन में हो सकते हैं, पर परीक्षा में प्रश्न गलत भी हो सकते हैं। तो इसे आप ध्यान से सभी का जो प्राप्त वर्ष है उसे आप याद कर लीजिएगा। प्रश्न नंबर तीस है, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली अंतिम हिंदी लेखिका कौन है? अब ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली अंतिम हिंदी लेखिका कौन है? तो नसीरा शर्मा, कृष्णा सोबती, महादेव वर्मा या फणीश्वर नाथ रेणु। तो यहाँ पर नसीरा शर्मा और रेणु को तो प्राप्त हुआ ही नहीं है। अब यहाँ कृष्णा सोबती, महादेवी वर्मा है। अब आपको पता है महादेवी वर्मा प्रथम हिंदी महिला है, तो अंतिम कौन है? कृष्णा सोबती है। महादेवी वर्मा को उन्नीस सौ बेरासी में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला, जबकि कृष्णा सोबती को दो हज़ार सत्रह में मिला। तो अंतिम हिंदी लेखिका कौन है? तो कृष्णा सोबती है। तो आज के ये तीस महत्वपूर्ण प्रश्न थे जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। इससे बाहर एक भी प्रश्न आपके परीक्षा में नहीं आ सकते हैं। इसका आंसर भी आपका दिया हुआ पीडीएफ नोट्स अगर आपको प्राप्त करने हैं तो आज ही Bharti Vision Classes के टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन करें और वहां ज्वाइन करने के बाद आपको पता चलेगा पीडीएफ आपको कैसे प्राप्त होगी। और इसके अलावा जो भी विद्यार्थी झारखंड का तैयारी करें, झारखंड की प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, अगर आपका पेपर टू में आप हिंदी लिए हैं तो इसका संपूर्ण हस्तलिखित नोट्स आप ले सकते हैं। पूरा सिलेबस कवर हस्तलिखित नोट्स है जिसका क्लास यूट्यूब पर भी अपलोड है और उसे आप नोट्स के रूप में भी ले सकते हैं जो आपको पीडीएफ के रूप में दिए जाएंगे और ये आपको व्हाट्सएप में डायरेक्ट दिए जाएंगे। इसे प्राप्त करने के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन करें या फिर हमसे डायरेक्ट कॉन्टेक्ट करें। और दोनों कॉन्टेक्ट करने का जो जो रास्ता है, आपको कैसे कॉन्टेक्ट हमें करनी है, इसके लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, जहां पर आपको टेलीग्राम लिंक भी दिया हुआ है, साथ ही साथ मेरा नंबर भी दिया हुआ है, आप जिस प्रकार भी हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो आज की क्लास यहीं तक। हम मुझे उम्मीद है तीस प्रश्न है, इससे बाहर एक भी प्रश्न प्रतियोगी परीक्षा में अगर ज्ञानपीठ पुरस्कार से अगर सवाल उठाता है तो इससे बाहर नहीं पूछ सकता है।